अभी इस वक्त हम रायपुर में हैं और रायपुर में इस वक्त मेरे साथ छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री हमारे साथ हैं रमन सिंह जी। बहुत बहुत स्वागत है डॉक्टर साहब आपका। जोरदार तालियों के साथ स्वागत किया जाए, हमारे मेहमान हैं। और पहली बात तो डॉक्टर साहब, नया चैनल है, हमारी तरफ से जो एनडीटीवी का भरोसा है, जो एनडीटीवी का ट्रस्ट है लोगों के मन में, उसको हम कायम रखना चाहते हैं। क्या कहना चाहेंगे, क्या हमारे लिए आपके मन में क्या बातें हैं?
<clears throat> सबसे पहले मैं बहुत सारी शुभकामनाएं एनडीटीवी छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश के लॉन्चिंग के इस अवसर पे शुभकामना देता हूं, बधाई देता हूं। उम्मीद करता हूं कि छत्तीसगढ़ की कला, छत्तीसगढ़ की संस्कृति, छत्तीसगढ़ की राजनीति, छत्तीसगढ़ के विकास की उन गाथाओं को और छत्तीसगढ़ देश के सामने किस प्रकार हम प्रस्तुत करना चाहते हैं, एक सार्थक भूमिका एनडीटीवी के उस पर रहे और निश्चित रूप से जो हमारा अनुभव है इसमें आप सफल हों, ये मेरी शुभकामना।
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद पूरी टीम की तरफ से, तमाम लोगों की तरफ से जो एनडीटीवी को पसंद करते हैं। औपचारिकताएं ख़त्म करता हूँ, सवाल जवाब पे आता हूँ <laughs> जिसके लिए आप इस मंच पे आए हैं डॉक्टर साहब। अब पहला सवाल तो यही, क्योंकि चुनाव का मौसम है, दो तीन महीने के अंदर चुनाव हो जाएंगे, नवंबर दिसंबर के महीने तक आते आते। आप मुख्यमंत्री रहे, पंद्रह साल मुख्यमंत्री रहे, आप कैसे देखते हैं, क्या चांसेस हैं आपकी पार्टी के कि आप इस वक्त की सरकार को चुनाव हरा पाएं, या कोई भी वोटर छत्तीसगढ़ का भारतीय जनता पार्टी को वोट करे, वो क्यों करे, क्यों चुने हम आपको?
भारतीय जनता पार्टी को वोट क्यों करे? क्योंकि सबसे बड़ा कारण मुझे लगता है कि जो हालात में परिवर्तन आया है, पंद्रह साल भारतीय जनता पार्टी विकास की गंगा बह रही थी, शांति का टापू बना हुआ था छत्तीसगढ़, देश और दुनिया में एक पहचान बनाने में सफल हुआ था, एक विकसित तेजी के साथ विकास करते हुए राज्य के रूप में। वो छत्तीसगढ़ आज भ्रष्टाचार का गढ़ बन गया है, अपराध गढ़ बन गया है। जितना करप्शन, जितना भ्रष्टाचार इस साढ़े चार पाँच पौने पाँच साल में हमने देखा, हिंदुस्तान में मैं नहीं समझता इससे भी ज़्यादा कोई करप्ट सरकार काम कर रही हो जो छत्तीसगढ़ में bhupesh baghel के नेतृत्व में सरकार काम कर रही। सारे क्षेत्रों का अवमूल्यन हुआ है। ये स्थिति बन गई कि कलेक्टर को अब कलेक्टिंग एजेंट कहने जाने लगा। <clears throat> ये भूमिका बदलते बदलते पूरे प्रशासन तंत्र को भ्रष्टाचार के जाल में बिछा दिया। क्यों bjp को वोट दें, ये प्रश्न आपने किया है। छत्तीसगढ़ की जनता ये बात जानती है कि भारतीय जनता पार्टी को वोट क्यों देना। पंद्रह साल की विकास यात्रा वो भूले नहीं है। पंद्रह साल में जिस तेजी के साथ इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट किया गया, करीब करीब छत्तीसगढ़ में सड़कों का जाल बिछाने का काम किया, एक हज़ार दो सौ किलोमीटर प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना हुआ करता था, बाईस हजार किलोमीटर सड़कों का जाल बिछाने का काम किया।
तीस हजार अतिरिक्त नेशनल हाईवे, स्टेट हाईवे में सड़कों का जाल बिछाने का काम। नौ हजार करोड़ का बजट हुआ करता था छत्तीसगढ़ का, एक लाख करोड़ तक बजट हमने पहुंचाने का काम किया है। छप्पन लाख परिवार को एक रुपये किलो गरीबों को छत्तीसगढ़ पलायन करने वाला छत्तीसगढ़, भूख से मौत होती Chhattisgarh, I M R, M M R, malnutrition राष्ट्रीय स्तर में जो हमारी हालत थी उस पर जो गिरावट आई थी, एक रुपया किलो चावल, छप्पन लाख परिवारों के जीवन में खुशहाली आई, पलायन से मुक्ति मिली। अंठावन लाख परिवारों को पचास हजार रुपया के स्मार्ट कार्ड में इलाज करने की व्यवस्था की गई। चार हजार मेगावाट बिजली का उत्पादन होता था, बाईस हजार मेगावाट बिजली का उत्पादन छत्तीसगढ़ ने किया और देश में सरप्लस स्टेट के रूप में छत्तीसगढ़ की पहचान बनाने में सफल। तीस हजार स्कूल हुआ करते थे, साठ हजार प्राइमरी, मिडिल और हाई स्कूल तीस हजार अतिरिक्त खोलने का काम हम लोगों ने किया। स्कूलों के जाल बिछाए। दो सौ दो कॉलेज हुआ करते थे, चार सौ चौरासी महाविद्यालय की स्थापना की। आई I T आ गया, आई एम्स आ गया, नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी आ गया। ये सारे इंस्टीट्यूट एम्स के साथ साथ I am और I T के साथ पूरे राष्ट्रीय स्तर के संस्थान हमने खोले। नर्सिंग कॉलेज दो तीन हुआ करते थे, नर्सिंग कॉलेज की संख्या साठ से ऊपर हमने कर दी। पॉलिटेक्निक दस से बढ़ के इक्यावन हो गया। इंजीनियरिंग कॉलेज की संख्या में बढ़ोतरी हुई, दो मेडिकल कॉलेज से दस मेडिकल कॉलेज, दो सौ, दो सौ सीट से एक हज़ार सीट। ये छत्तीसगढ़ की विकास यात्रा है। जो सड़क छत्तीसगढ़ में आपको बताना चाहूँगा कि छत्तीसगढ़ अकेला एकमात्र ऐसा स्टेट था जहां सबसे बुरी हालत सड़कों की थी। congress के पूरे शासनकाल में सबसे उपेक्षित यदि कोई राज्य रहा था तो छत्तीसगढ़। वो सड़क नेशनल हाईवे हमारे यहाँ मिट्टी का हुआ करता था। सड़कों में आज पूरे बस्तर से लेकर सरगुजा तक सड़कों का जाल बिछाने का काम किया। विद्युत उत्पादन बढ़ा, गांव-गांव में बिजली पहुंचाने का काम किया। तो ये छत्तीसगढ़ एक विकसित छत्तीसगढ़ के रूप में बनाने का प्रयास किया और जैसे ही सरकार का परिवर्तन हुआ, आज चारों तरफ भ्रष्टाचार है। छत्तीसगढ़ की चर्चा किस बात के लिए हो रही? विकास के लिए चर्चा नहीं होती, डेवलपमेंट के लिए bhupesh baghel की चर्चा नहीं होती। हिंदुस्तान के किसी कोने में चले जाओ, ईडी और सीडी की सरकार कहा जाता है, ये भूपेश की पहचान छत्तीसगढ़ की बनाई। छत्तीसगढ़ को माता को अपमानित करने का काम किया, आज छत्तीसगढ़ की प्रतिष्ठा को धूमिल करने का काम। मुझे लगता है इस सरकार ने जिस प्रकार के घोटालों की श्रृंखला लाई, दो हज़ार करोड़ का शराब घोटाला। छत्तीसगढ़ मुझे लगता है कि हिंदुस्तान का पहला राज्य होगा जहां शराब के दुकान पे खुलेआम अवैध शराब 40 प्रतिशत बिना होल मार्क लगाए, बिना वेट किए, बिना एक्साइज ड्यूटी लगाए 40 प्रतिशत अवैध शराब छत्तीसगढ़ में बिकता है। इसको प्रमाणित ईडी ने कर दिया। 2000 करोड़ का घोटाला, 13,000 करोड़ का चार्जशीट। भूपेश जी पूछते हैं कि क्या किया ईडी ने? ईडी ने 180 करोड़ रुपया की संपत्ति जब्त की है। उन लोगों के पास संपत्ति जब्त की है जिनकी तनख्वाह चालीस हजार और पचास हजार रुपया। करोड़ों की संपत्ति कहाँ से बनाए? ये पूरा का पूरा शराब माफिया का कुचक्र चल रहा है। ये छत्तीसगढ़ है, यहाँ पे 540 करोड़ का कोल घोटाला होता है। कोयले का एक बहुत बेहतर सिस्टम हमने बनाया था पंद्रह साल में। कोयले का डीओ जो होता है, डिस्पैच ऑर्डर, हमने उसको ऑनलाइन करने की व्यवस्था की थी ताकि करप्शन से मुक्ति पाई जाए। वो ऑनलाइन व्यवस्था को समाप्त करके जैसे ही bhupesh baghel आते हैं उसको ऑफलाइन कर दिया। आज स्थिति ये है, 525 रुपया प्रति टन दिए बिना हिंदुस्तान में कहीं कोयला नहीं ले जाया जा सकता। और बच्चा बच्चा जानता है कोरबा का कि किस प्रकार कोयले में घोटाला हो रहा है। और आप आश्चर्य करेंगे, माइनिंग डिपार्टमेंट का डायरेक्टर, डायरेक्टरेट में बैठा हुआ डायरेक्टर, वो आदेश करता है ऑनलाइन से ऑफलाइन करने का, उसके खिलाफ कार्रवाई, मामला दर्ज होता है। सात महीने से जेल के अंदर बैठा हुआ है, पड़ा हुआ है, सात महीने में जेल के अंदर है। ये इस प्रमाणित मामले हैं, आईएएस अधिकारी जेल के अंदर है। करप्शन की लंबी श्रृंखला छत्तीसगढ़ में इन्होंने किया। ये न केवल अकेले शराब घोटाला कर रहे हैं, बल्कि आज मैं कहता हूं कि गांव-गांव में करप्शन। ये तेरह सौ करोड़ रुपया का छत्तीसगढ़ में शायद पहली बार हुआ है, गौठान का घोटाला हुआ है। छह सौ करोड़ का राशन, जिस एक रुपया किलो चावल देकर हमने सुप्रीम कोर्ट ने कहा था छत्तीसगढ़ का पीडीएस सिस्टम हिंदुस्तान का सर्वश्रेष्ठ है, सबसे बेहतर पीडीएस सिस्टम हमारा है, उसी राज्य में आज पीडीएस में 600 करोड़ का घोटाला भूपेश के सामने होता है। ये मामला प्रमाणित हो गया और ये प्रमाणित दस्तावेज में हुआ, विधानसभा के अंदर <coughs> प्रमाण सहित इसकी जानकारी हमने दिया कि कैसे एक लाख उनतीस हजार मैट्रिक टन चावल डिस, डिस्पैच होता है रायपुर से, जिले में पहुंचते पहुंचते वो सिर्फ और सिर्फ नब्बे हजार मैट्रिक टन पहुंचता है, बीच में सत्तर हजार मैट्रिक टन का पता नहीं। ये भ्रष्टाचार के प्रमाणित मामले को लेकर
अगर डॉक्टर साहब, अगर इतना ही करप्शन है, इतना ही दिक्कत है, छत्तीसगढ़ की जनता इतनी ही परेशान है, या आपने इतना अच्छा काम किया था आज से पांच साल पहले, तो फिर आप क्यों चुनाव हार गए? आपका क्या विश्लेषण रहा? पांच साल पहले आपसे कोई मिस्टेक हो गई या congress का कैंपेन ज्यादा मजबूत रहा?
पंद्रह साल की यात्रा, पंद्रह साल भारतीय जनता पार्टी के शासनकाल विकास के सारे काम हुए, मगर पंद्रह साल में कहीं ना कहीं एंटी इनकम्बेंसी का फैक्टर दिखता है। वो एक कारण था कि लोगों ने लगा कि पंद्रह साल विकास डॉक्टर रमन तो कर रहा है, शायद आने वाला दूसरा इससे बेहतर विकास करेगा, मगर ये क्या मालूम था कि भूपेश बघेल को परिवर्तन करके छत्तीसगढ़ को भ्रष्टाचार के दलदल में फंसा देंगे। ये भ्रष्टाचार में आकंठ डूबी हुई सरकार है।
तो आप ये कह रहे हैं कि आपकी लड़ाई 18 के मुकाबले 23 में ज़्यादा आसान है।
निश्चित रूप से छत्तीसगढ़ की जनता ने मन बना लिया है और जो उसका कारण मैं आपको बताना चाहता हूँ। जनता के बीच हम जाते हैं, वादा करते हैं, जन घोषणा पत्र में इन लोगों ने गली गली में जाकर बड़े बड़े वादे किए, बड़ा बड़ा विश्वास प्रकट किया। ये जन घोषणा पत्र 36 बिंदुओं पे congress ने लाया, भूपेश ने लाया। आज वो जन घोषणा पत्र के 19 से ज़्यादा वादे अधूरे हैं। उन वादों को छत्तीसगढ़ की जनता आज सड़कों में पूछ रही है, कहाँ गया तुम्हारा शराबबंदी? गीता और गंगा जल हाथ में लेकर शराबबंदी की बात करने वाले भूपेश बघेल आज घर घर पहुंचा के शराब बेचना जा रहा है। इससे वो बुरा हालत और कहीं नहीं हो सकता। छत्तीसगढ़ कोरोना काल में दवाइयां नहीं पहुंचती थी घर तक, शराब पहुंच जाता था। ये शराबबंदी की बात करने वाले भूपेश बघेल, ये 10 लाख नवयुवकों को बेरोजगारी भत्ता ढाई हजार देने की बात कहाँ गया? 10 लाख युवक कहाँ हैं? मुश्किल से अभी दो महीना पहले योजना शुरू की और पच्चीस पचास हजार लोगों को बेरोजगारी भत्ता दे रहे हैं, मगर आज स्थिति बुरी है। इसके साथ ही साथ उन्होंने वादा किया दो साल का बोनस देंगे। उन्होंने वादा किया वृद्धावस्था पेंशन, विकलांग पेंशन डेढ़ हजार रुपया देंगे। कर्मचारी दो लाख कर्मचारियों को उन्होंने सार्वजनिक रूप से घोषणा किया था, इन कर्मचारियों को जो अस्थायी कर्मचारी हैं इनको रेगुलर किया जाएगा, इनको स्थायी किया जाएगा। आज वो दो लाख कर्मचारी घूम रहे हैं, ये सवाल पूछ रहे हैं भूपेश बघेल से, तुमने वादा किया था, जन घोषणा पत्र में तुमने कहा था वो अधूरे जन घोषणा पत्र को लेकर जाएंगे। सबसे बड़ी बात मैं बताऊं, जिस जन घोषणा पत्र को बनाने वाले टी एस सिंहदेव, पहली बार उन्होंने साफ शब्दों में इनकार कर दिया कि जन घोषणा पत्र का सम्मान नहीं हुआ, मैं दोबारा जन घोषणा पत्र समिति में नहीं रहूंगा, और मंत्री पद से भी इस्तीफा दिया, क्योंकि आज इसकी हालत समझ में आ गई थी। तो ये स्थिति congress सरकार की बनी।
पर अब तो टी एस सिंहदेव वापस आ गए, उनको तो वो संतुष्ट भी हैं, डिप्टी सीएम बन गए हैं, वो चीज़ तो पुरानी हो गई वो।
वो वो पंद्रह दिन संतुष्ट रहते हैं और पंद्रह दिन असंतुष्ट रहते हैं। टीएस का कोई
लेकिन डॉक्टर साहब एक चीज़ और है जो मैं जानना चाहूँगा आपसे, और वो सरकार की, केंद्र सरकार की रिपोर्ट है, नीति आयोग की रिपोर्ट है, जो ये कहती है, अभी मुख्यमंत्री इस मंच पे थे, वो बोल के गए कि 40 लाख लोगों को हमने गरीबी रेखा से ऊपर ले आए हैं, 13-14% का आंकड़ा आता है कुल आबादी का।
ये
आपको लगता नहीं है कि ये क्रेडिट भी देना चाहिए, कुछ अच्छा काम भी किया होगा इस सरकार ने?
नहीं, मैं जानता था ये प्रश्न आप मुझसे जरूर करेंगे। समझिए, कि 40 लाख परिवार, मगर उस आंकड़े को यदि गंभीरता से आप देखेंगे तो ये आंकड़े 20, 21, 18, 19 के नहीं है, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19 और 20, 21 के। इसमें 4 साल डॉक्टर रमन के कार्यकाल के हैं, इसलिए भूपेश को धन्यवाद मुझे देना चाहिए कि गरीबी सीमा से नीचे लाने के लिए जो कार्य योजना हमने बनाई थी उसका असर अब दिख रहा है। अभी तो हालत ये है कि इस सरकार में गरीबों की सबसे बुरी हालत बना के रखा है, मगर ये पूरे आंकड़े को यदि आप रिपोर्ट को पूरी पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा इसका ज़्यादा से ज़्यादा योगदान भारतीय जनता पार्टी के उस कार्यकाल का रहा है जहां हमने विकास की नई संभावनाओं को छत्तीसगढ़ में बनाने का काम किया।
क्योंकि NDTV MPCG जनता का सरोकार का चैनल है, जनता के मुद्दे उठाता है और हमको इस बात की बहुत चिंता है और हम इस बात की चिंता करना भी चाहेंगे कि आवाम के क्या मुद्दे हैं। मैं एक चीज़ बहुत संजीदा तौर से आपसे पूछना चाहता हूँ, आपके पास पंद्रह साल का अनुभव है सरकार इस राज्य को चलाने का। प्रधानमंत्री मोदी का एक सपना है फाइव ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बनाने का हिंदुस्तान को। अगर bjp की सरकार आती है, अगर आप चुनाव जीतते हैं 2023 के आखिर में नवंबर दिसंबर में, तो कैसे कंट्रीब्यूट करेंगे कि फाइव ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी में छत्तीसगढ़ जो कि संसाधनों से भरा हुआ एक प्रदेश है वो क्या कंट्रीब्यूट कर सकता है, क्या प्लान है?
देखिए, छत्तीसगढ़ जैसा आपने बताया कि संभावनाओं से भरा हुआ प्रदेश छत्तीसगढ़ है, जहाँ लोहा भी है, जहाँ पे बॉक्साइट भी है, जहाँ कोल भी है, जहाँ अद्भुत संभावना है कि कोर सेक्टर में हम राष्ट्रीय स्तर में अपनी पहचान को और मजबूत बना सकते हैं। फाइव ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बनाने के दृष्टि से छत्तीसगढ़ हिंदुस्तान के अग्रणी राज्य में एक अपनी भूमिका निभाएगा। जिस प्रकार छत्तीसगढ़ में नेटवर्किंग की जा सकती है, की जा रही है, तो आने वाला कल कोर सेक्टर में छत्तीसगढ़ <clears throat> वो चाहे एल्युमिनियम का हो, स्टील का हो, पावर जनरेशन का मामला हो, या छत्तीसगढ़ में दूसरे इन्वेस्टमेंट की संभावनाओं को एक सेंट्रली लोकेटेड होने की वजह से छत्तीसगढ़ में हम उन संभावनाओं का दोहन बेहतर तरीके से कर सकते हैं। कोर सेक्टर में एक लंबी छलांग छत्तीसगढ़ लगा सकता है।
तो कोल सेक्टर सबसे इंपॉर्टेंट बात आपने की।
Core sector, steel, cement, power, aluminium, इसके डाउन स्ट्रीम में हम लगातार श्रृंखला खोल सकते हैं इंडस्ट्री के।
आ, आ, डॉक्टर साहब एक चीज़ और समझाइए मुझे, आप अगर मुख्यमंत्री बने, अगर आपकी पार्टी चुनाव जीती, तो पहला एक सबसे पहला काम आप क्या करना चाहेंगे जो छत्तीसगढ़ की आवाम के दिल के नज़दीक है, जो बहुत ज़रूरी है इस वक्त होना?
सबसे पहला काम आज छत्तीसगढ़ की जनता जो चाह रही है, देख रही है, इंतजार कर रही है, छत्तीसगढ़ को पूर्णतः भ्रष्टाचार मुक्त बनाना। भ्रष्टाचार में सबसे ज़्यादा पीड़ा यदि किसी की है, पीड़ित यदि किसी से है, पटवारी से लेकर कलेक्टर तक नीचे से लेकर ऊपर मुख्यमंत्री तक। यदि आज छत्तीसगढ़ की पहचान congress पार्टी की एटीएम के रूप में हो रही है तो इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है। छत्तीसगढ़ की स्थिति राष्ट्रीय स्तर में कहाँ तक पहुंची है?
तो कैसे रोकेंगे? भ्रष्टाचार तो ऐसी चीज है, बड़े-बड़े कुछ नहीं कर पाते, वो तो चलता ही रहता है। जैसे इकोनॉमी चलती है वैसे करप्शन चलता रहता है।
नहीं, छत्तीसगढ़ में करप्शन को मुक्त करने के हमने करके दिखाया है।
आपके पास क्या फॉर्मूला है?
पंद्रह साल छत्तीसगढ़ में जो ट्रांसपेरेंसी के साथ हमने काम किया, जो निर्णय, आप नीतिगत फैसला लेते जाइए। <clears throat> मैं मंत्री रहा, कोल मिनिस्टर, पंद्रह साल मेरे पास कोल डिपार्टमेंट रहा, मैंने सबसे ज़्यादा कोल के ब्लॉक का आवंटन किया, मगर हमने जो पॉलिसी बनाई थी, नीति बनाया था, इतनी ट्रांसपेरेंसी के साथ बनाया था <clears throat> कि आज पंद्रह साल माइनिंग के मिनिस्टर रहने के बाद भी एक आरोप कोई लगा नहीं सकता। ये डॉक्टर रमन ने विश्वसनीयता बनाई। हमने आयरन के बारे में, स्टील के उद्योग के बारे में value addition within state policy बनाई, जो स्टेट में ब्लॉक उसको मिलेगा, जो यहाँ वैल्यू एडिशन करेगा, जो वैल्यू एडिशन करने के लिए आए उनको हमने माइंस दिया। तो ये नीतिगत फैसले, नीयत और नीति दोनों होनी चाहिए, सिर्फ नीति से फर्क नहीं पड़ता, नीयत भी होनी चाहिए। और हमने पॉलिसी ही नहीं बनाई, उसका शत प्रतिशत क्रियान्वयन कराया। यदि आप नीतिगत फैसले बेहतर लेते, जैसे पीडीएस, पीडीएस को कहा जाता था कि दुनिया का सबसे करप्ट सिस्टम है, मगर उस पीडीएस को हमने <clears throat> हिंदुस्तान का सबसे बेहतर सिस्टम पांच साल में बना के दिखा दिया और सुप्रीम कोर्ट को कहना पड़ा यह है पीडीएस। यदि आप फैसला लेते हैं और क्रियान्वयन करते हैं और आपकी नीयत सही है तो ये करप्शन, जो भ्रष्टाचार के आवरण हैं वो अपने आप हटते जाएंगे,
नीति और नियत, ये दोनों अगर पाक साफ हैं तो कोई दिक्कत नहीं है।
कोई दिक्कत कभी हो नहीं सकता। आप कितने दिन और कैसे भी शासन में बैठे।
डॉक्टर साहब, आ, कुछ सियासी बातें भी कर लेता हूँ क्योंकि चुनावी मौसम है। आ, ये सब तो विकास की बातें हुई, क्योंकि bjp ने अपनी पहली लिस्ट अनाउंस कर दी है, इक्कीस लोगों के नाम आ गए हैं और आ, ये बड़ी हलचल हुई कि मुख्यमंत्रियों के नाम ही नहीं आए, जो सिटिंग विधायक है उनके नाम ही नहीं आए। तो क्या ये चर्चा भी है कि सभी सभी विधायकों को बदला जा रहा है, सभी नए चेहरे दिए जाएंगे?
देखिए, अभी तीन महीने का समय है और टीवी वालों के पास कोई काम रहना चाहिए।
बहुत काम होता है सर हमारे पास।
<laughs> जहाँ तक सवाल है, इक्कीस प्रत्याशी को हमने पहले डिक्लेयर कर दिया और नाम, इसमें प्रक्रिया ये थी जो पहले दिन तय हो गया था कि ऐसे विधानसभा को सेलेक्ट किया जाए जहां लगातार दो बार हम पिछड़े रहे।
<laughs>
जिन विधानसभा में लगातार दो बार भारतीय जनता पार्टी हारती रही है, जहां भारतीय जनता पार्टी की आधार कमज़ोर है, उन सीटों को चयन करके उनको प्राथमिकता के आधार पे 21 सीटों का चयन किया गया है। उसमें एससी भी है, ओबीसी सीट भी है, कॉस की भी है और सभी सीटें हैं। तो ऐसे 21 सीटों का चयन किया गया। इसमें मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री और दूसरे लोगों को या मंत्रियों को विषय नहीं था, जो धीरे-धीरे इस सूची को और इम्प्रूव करते जाएंगे। शायद ऐसा लगता है कि भारतीय जनता पार्टी इस बार चुनाव के पहले बहुत तेजी के साथ अपने प्रत्याशियों को उतारेगी।
आप, आपका क्या राजनीति के एक छात्र होने के नाते मैं आपसे पूछ रहा हूँ, आपका क्या आकलन है कि छत्तीसगढ़ की जनता जब वोट करती है विधानसभा के लिए तो कुछ और सोचती है, जब तीन चार महीने के बाद लोकसभा होता है, अठारह और उन्नीस का एग्जाम्पल देखिए, तो कुछ और सोचती है। ऐसा क्या है कि केंद्र में तो उनको नरेंद्र मोदी पसंद आते हैं, पर राज्य में उन्होंने बदलाव कर दिया पिछली बार, इस बार ऐसा क्या ना हो, इसके लिए क्या कर रहे हैं आप?
नहीं, इस बार हो जाए, राज्य की सरकार बदल जाए और केंद्र में फिर से मोदी जी को वोट मिले, ये लक्ष्य बना के हम चलेंगे। हमारा लक्ष्य तो यही रहेगा कि भारतीय जनता पार्टी को स्पष्ट बहुमत के साथ छत्तीसगढ़ में हम जीत के आएँ और उसके लिए रणनीति के साथ, कार्य योजना के साथ हम काम कर रहे हैं। हमारे पास दो ताकत है, पंद्रह साल के विकास के काम जिसमें छत्तीसगढ़ के एक एक क्षेत्र को विकसित किया गया, और दूसरा मोदी जी के कार्यकाल का स्वर्णिम जो कार्यकाल है, उस कार्यकाल में जो विकास के अद्भुत काम हुए उनको लेकर जनता के बीच जाएंगे।
आपके मन में इस बात का दुख है कि आपको चेहरे के तौर पर प्रोजेक्ट नहीं किया जा रहा कि आप हमारे मुख्यमंत्री होंगे, क्योंकि सामूहिक नेतृत्व की बात की जा रही है, सामूहिक नेतृत्व पर लड़ेंगे, रमन सिंह का नाम आगे नहीं आ रहा। डॉक्टर साहब।
नहीं, आपको पुरानी बात याद दिला दूं, दो हज़ार तीन, आठ और तेरह, दो हज़ार तीन में और दो हज़ार आठ में, दो हज़ार तेरह में कभी डॉक्टर रमन को चीफ मिनिस्टर के नाते ना प्रोजेक्ट किया गया, ना मेरे नाम से चुनाव लड़ा गया। हम चुनाव लड़ते हैं भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, और जब चुनाव हो जाता है विधायक दल की बैठक होती है और एक घंटा में हम मुख्यमंत्री का चयन कर लेते हैं। कोई चेहरा प्रोजेक्ट करने का भारतीय जनता पार्टी में छत्तीसगढ़ की परंपरा नहीं रही है। अब तो congress ने भी साबित कर दिया कि चेहरा कैसे गायब हो सकता है। भूपेश है तो भरोसा है, नारा लगाने वाले congress. अब congress ने भी कह दिया कि सामूहिक नेतृत्व से चुनाव लड़ा जाएगा, भूपेश का चेहरा नहीं होगा। congress जो बार बार मेरे से प्रश्न पूछती थी ना, चेहरा चेहरा, अब तो भूपेश का चेहरा भी स्क्रीन से बाहर हो गया है। उन्होंने भी कह दिया है कि bhupesh baghel या कोई किसी के चेहरे पे चुनाव नहीं लड़ा जाएगा, सामूहिक नेतृत्व में, पहली बात। दूसरी बात, भूपेश जी की हालत छत्तीसगढ़ से बाहर मध्य प्रदेश देश में कैसी है, आज congress वर्किंग कमेटी डिक्लेयर हुआ कल, और आश्चर्य करेंगे congress वर्किंग कमेटी में bhupesh baghel का नाम भी नहीं है। bhupesh baghel उस कमेटी में आने लायक भी नहीं है, भूपेश को स्थान नहीं मिला है। ये स्थिति भूपेश जी की बनी है।
डॉक्टर साहब, वो congress पार्टी में स्थिति ऐसी होती है कि जो सिटिंग सीएम होते हैं वो ऑलरेडी इनवाइटेड रहते हैं, स्पेशल इनवाइटीज होते हैं, तो उनकी जगह बनी रहेगी क्योंकि वो सीएम तो अभी हैं फिलहाल जब तक चुनाव नहीं हो रहे हैं। लेकिन मेरा, मेरा सवाल डॉक्टर साहब आपसे ये है, इस परिस्थिति में आपको लगता है नहीं कि अगर आपके चेहरे के साथ bjp चुनाव लड़े तो जनता को भी क्लियर रहेगा कि हम किसको मुख्यमंत्री के तौर पर देखेंगे? नाम ना देना, चेहरा ना देना उल्टा भी पड़ सकता है, या ये भी हो सकता है कि आ, आपको हराने के लिए, आपके लिए मुसीबत खड़ी करने के लिए पार्टी के मन में किसी और का नाम चल रहा हो। इसको आप कैसे देखते हैं?
नहीं, देखिए, निर्णय तो हमेशा पार्टी तय करती है कि मुख्यमंत्री कौन होगा, उसके लिए कहीं कोई विषय नहीं रहता। और हम लोग ये सोच के नहीं काम करते कि मुझे मुख्यमंत्री बनना है या मैं मुख्यमंत्री का चेहरा हूँ। ऐसे बहुत सारे योग्य लोग छत्तीसगढ़ में होंगे जिनके बारे में विचार किया जाएगा, मगर पार्टी को तय करना रहता है कि आने वाले समय के लिए भारतीय जनता पार्टी को, तो ये केंद्रीय नेतृत्व तय करेगा, डॉक्टर रमन की चिंता नहीं है।
ये bjp का नेतृत्व तय करेगा, लेकिन अभी कुछ देर पहले मुख्यमंत्री बघेल यहाँ बैठे हुए थे, उनको शायद आपका नाम पसंद है, वो बोलते हैं कि मेरा मुकाबला तो उनसे है। <laughs> वो ऐसा क्यों बोलते हैं?
भूपेश भूपेश जी की स्थिति यह है कि सवेरे, दोपहर, शाम यदि डॉक्टर रमन का नाम नहीं लिया तो खाना भी नहीं पचता उसका। <laughs> उसको, उसको और कोई चीज़ याद नहीं रहता, मगर तीन बार नाम लेता है, मुझे अच्छा लगता है कि चलो कम से कम भूपेश जी याद करते रहते हैं।
डॉक्टर साहब, एक और डेवलपमेंट हुआ, एक गठबंधन बन गया केंद्र में विपक्ष का, I N D I A India नाम दिया गया। वहाँ पे सब एक साथ बैठते हैं, सामूहिक रणनीति बनती है। लेकिन कल ही अरविंद केजरीवाल यहाँ से लौट कर गए, जो वहाँ पर साथ बैठते हैं, यहाँ पर चुनाव प्रचार करने आते हैं, और जो भी congress की सरकार है। आपको क्या लगता है इस गठबंधन का भविष्य क्या है? और अगर आम आदमी पार्टी छत्तीसगढ़ में मजबूती से चुनाव लड़ती है तो किसका फायदा करेगी, आपका या उनका?
देखिए, राजनीतिक दृष्टि से दो विषय आपने प्रश्न किया कि आ, क्या भविष्य रहेगा एनडीए और आईएनडीआईए का। तो मुझे लगता है कि जितने भी आईएनडीआईए इंडिया में जितने राजनीतिक दल शामिल हुए हैं, वैचारिक रूप से सब में भिन्नता है। congress के साथ वेस्ट बंगाल में मायावती का झगड़ा है, ममता जी का वेस्ट बंगाल में चुनाव लड़ेंगे, आपस में लड़ेंगे, कोई समझौता इनका हो नहीं सकता।
ममता का, वेस्ट बंगाल में।
बिहार आते आते समझौता में चले गए, यूपी आते आते समझौता में चले गए। राजनीतिक दृष्टि से क्या वो कम्युनिस्ट पार्टी, क्या ममता जी की पार्टी, क्या congress पार्टी या आ, अन्य राजनीतिक दल जो वैचारिक रूप से अलग-अलग विचार रखते हैं, क्या एक साथ बैठकर बात कर सकते हैं? वो पराजय की वजह से जब बाढ़ का पानी चढ़ जाता है तो नदी में तो सब प्रकार के जीव जंतु एक पेड़ में चढ़ जाते हैं, जब बाढ़ का पानी उतरता है तो फिर अपनी अपनी जगह चले जाते हैं। तो अभी bjp की बाढ़ से घबराए हुए हैं तो एक दूसरे को देख नहीं रहे, जैसे ही बाढ़ का पानी नीचे आएगा फिर एक दूसरे से लड़ने लगेंगे। ये कभी एक साथ नहीं रह सकते।
तो इसीलिए अरविंद केजरीवाल दिल्ली रायपुर आए लड़ने के लिए।
नहीं, आज अरविंद ताल ठोके गया है और बोला है कि हम यहाँ अपनी उपस्थिति देंगे और अच्छी बात है। राजनीतिक दल के लोग आते हैं, उनका छत्तीसगढ़ में स्वागत है।
लेकिन रमन सिंह जी, आम आदमी पार्टी को शहरी पार्टी कहा गया, भारतीय जनता पार्टी का वोटर भी शहरी माना जाता है। अगर वो चुनाव लड़ते हैं छत्तीसगढ़ में तो आपको लगता है नहीं कि नुकसान भारतीय जनता पार्टी का ज़्यादा कर देंगे बजाय congress के करने के?
अभी की कोई अनुमान लगाना मेरे लिए भी कठिन है और पर मुझे नहीं लगता कि किसको ज़्यादा नुकसान करेगा congress या हमें, ये अनुमान लगाएंगे थोड़ा वक्त के बाद।
क्योंकि वोट परसेंटेज जो आप दोनों की पार्टियों का है, bjp और congress का, वो करीब आठ नौ परसेंट का अंतर है। उसको पाटना है आपको, तो कैसे पाटेंगे, कैसे मतलब कै, कैसे गणित में आगे निकलेंगे उनसे?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी और congress, निश्चित रूप से आपने ठीक कहा कि आठ नौ परसेंट वोटों को यदि तीसरी शक्ति ले लेती है तो वो चुनाव में एक बेहतर समीकरण बनता है। और 2003, 8 और 13 में वो समीकरण बना था। हाँ, हमारी कोशिश होगी कि 2018 में भी ये परिस्थितियाँ का निर्माण हम करें जिसमें अन्य राजनीतिक दल जो आज उभर के आ रहे हैं, ज़रूर उनका अस्तित्व नहीं दिखता, मगर ये सब मिलके यदि 9-10 परसेंट वोट ले लेंगे तो भारतीय जनता पार्टी के लिए रास्ता क्लियर होगा।
एक चीज़ और आपसे पूछना चाहूँगा डॉक्टर साहब, इसके पहले कि समय समाप्त हो। छत्तीसगढ़ अस्मिता को वर्तमान सरकार खूब प्रोजेक्ट करती है, तीज त्योहारों को बनाना, स्थानीय पर्वों को छुट्टी का अनाउंस कर देना, और उस पर वो फक्र गर्व भी महसूस कराते हैं कि हम सबसे बढ़िया छत्तीसगढ़िया नारा भी गढ़ा गया। मैं ये पूछना चाहता हूँ कि क्या आपसे चूक हो गई थी कि आप छत्तीसगढ़ की अस्मिता को राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य में वो मान सम्मान नहीं दिला पाए जो बघेल सरकार ने दिलाया या जैसा प्रचार प्रसार किया?
छत्तीसगढ़ के गौरव को 15 साल में ऊंचाइयों तक पहुंचाने का काम भारतीय जनता पार्टी के शासनकाल में हुआ। भूपेश जी को ये लगता है शायद कि ये तीज त्यौहार, ये तीजा, ये पोरा, ये गिल्ली और ये डंडा और ये खेल और ये सारी चीज़ों का प्रयोग और इसका bhupesh baghel ही है जो इसकी शुरुआत कर रही है। तो सदियों से और पीढ़ियों से हो रहा है छत्तीसगढ़ में। छत्तीसगढ़ की परंपरा है, छत्तीसगढ़ के तीज त्यौहार और छत्तीसगढ़ के संस्कृति का हिस्सा है, हम सब उसमें रचे बसे हैं। मगर इसको इन्होंने इस प्रकार जनता लोगों के सामने प्रोजेक्ट करना कि भूपेश आया है तो ये तीज त्यौहार आए हैं, ये नहीं है। छत्तीसगढ़ की तो सैकड़ों साल की परंपरा।
और ये तो उस रास्ते पर भी चल रहे हैं जो bjp का रास्ता, जिसको आप लोग कहते हैं हिंदुत्व का कार्ड, राम का नाम लेना, राम गमन पथ के निर्माण करना, मंदिरों का निर्माण करना, पुनरुद्धार करना। आपको लगता है कि आपके एजेंडे को हड़पने की कोशिश की है congress सरकार ने?
आज मैं ये कह सकता हूं कि जिस congress ने शपथ पत्र देकर सुप्रीम कोर्ट में भगवान राम के अस्तित्व को नकार दिया था, वही congress पार्टी आज राम राम बोल रही है। तो समझ जाओ कि ये काल नेमी के रूप धारण करके रूप बदल के आए हैं। इनके अंदर क्या है ये तो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में दिखा दिया, ये इनके चरित्र में दिखता है। और जो हालात आज भगवान राम के नाम या छत्तीसगढ़ की संस्कृति की बात करते हैं, मगर आज छत्तीसगढ़ में यदि धर्मांतरण का कुचक्र चल रहा है, ईसाई मिशनरी के चक्र चल रहा है, इसमें सबसे बड़ा योगदान यहाँ के मुख्यमंत्री जी का है। सरकार के संरक्षण में छत्तीसगढ़ में आदिवासी क्षेत्र में धर्मांतरण का जाल बिछा हुआ है। ये स्थिति छत्तीसगढ़ में बना के रखा है। कहाँ की संस्कृति छत्तीसगढ़ को बचा के रखेंगे? यदि छत्तीसगढ़ का पूरे आदिवासी ही धर्मांतरित हो गए तो छत्तीसगढ़ की संस्कृति समाप्त हो जाएगी।
कुछ सर्वेज प्रकाशित हुए हैं जिसमें congress पार्टी को एज दिखाई जा रही है, कुछ पचपन परसेंट पे हैं, कोई साठ परसेंट पे हैं, कोई पैंसठ परसेंट पे हैं। आपने भी इंटरनल सर्वे कराए होंगे, आपकी पार्टी ने भी किए होंगे। मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ, जाते जाते हम आखिरी चरण में आ गए इस बातचीत के, आपके सर्वे क्या कह रहे हैं कि bjp जीत रही है कि नहीं जीत रही है, और जीत रही है तो कितनी सीटों पर आ रही है?
भारतीय जनता पार्टी छत्तीसगढ़ में जितने भी केंद्रीय स्तर तक और राज्य स्तर में हम लोगों ने आंकलन किया है, अलग अलग एजेंसी से भी बात की है, स्पष्ट रूप से मैं आज ये कह सकता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी आने वाले चुनाव में पूर्ण बहुमत के साथ भारतीय जनता पार्टी सरकार बनाने जा रही है। इसमें अब कोई शंका नहीं रहा गया।
तो अगर पूर्ण बहुमत के साथ सरकार बना रही है तो क्या मैं अगले मुख्यमंत्री से इस वक्त बात कर रहा हूं?
ये निर्णय तो केंद्रीय नेतृत्व को करना है। मैं एक कार्यकर्ता की हैसियत से अपनी भूमिका का निर्वहन करूंगा।
अगर कार्यकर्ता को कुछ और काम सौंपा गया तो कार्यकर्ता तैयार है?
नहीं, जो जवाबदारी <laughs> दी जाएगी उसके लिए मैं
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थे Chhattisgarh के पूर्व मुख्यमंत्री रमन सिंह जी, bjp के सबसे कद्दावर चेहरा और नेता राज्य के।
तैयार। Thank you.
बहुत धन्यवाद आपका, आप सब तमाम लोगों का जो यहाँ इकट्ठा हुए।